आप लोगों के मन में जीनियस लोगों का खयाल आता है तो सबसे पहले आप लोगों के दिमाग में एलबर आइंस्टाइन का ही नाम आता है इसलिए आज की वीडियो में हम बात करने वाल हैं एलबर आइंस्टाइन से जुड़े कुछ रोचक तत्व के बारे में तो दोस्तों अगर आपको जानना है एलबर्ड आइंस्टाइन से जुड़े कुछ रोचक तत्व के बारे में तो बस आपको करना कुछ नहीं इस वीडियो को एंट तक देखते रहना है तो आईए जानते हैं एलबर्ड आइंस्टाइन से जुड़े कुछ रोचक तत्व आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल अमेजिंग टेकनोलोजी में तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं फैक नमबर सिक्स की ओर फैक नमबर सिक्स है उनकी एक बहन भी थी जिसका नाम था मरिया जिया दोस्तों मरिया और अब मैं जो आगे बताने जा रहा हूं उससे पहले आपसे क्वेशन पूछना चाहूंगा कमेंट में आप लोग जरूर आंसर रिक्प्लाई कीजिएगा दोस्तों आप लोगों ने माजा एक कोल्डरिंग ब्रांड है उसका नाम सुना होगा जहां तक कि आपने उसको पिया भी होगा लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि मारिया जो की अलबर आइंस्टाइन की बेहन थी उनका निक नेम था माज जिसके बारे में आप लोगों ने सुना ही होगा एक कोल्डरिंग ब्रांड है हमें कमेंडे में जरूर बताइएगा आपने उसको पिया है या फिर नहीं और माजा जो कि उनकी बेहन थी उनका निक नेम था वह उनसे दो साल छोटी थी तो चलिए बढ़ते हैं फैक नंबर फैक नंबर फाइव है अलवाड अइंस्टाइन के द्वारा या बात कही गई है जिसको अभी भी दुनिया याद रखती है ने कहा था कि जिस वेक्ति ने कभी गलती नहीं कि उसने कभी कुछ नया सीखने की कोशिस ही नहीं कि याक कहा था एलबर आइंस्टाइन ने जिसको दुनिया अभी भी याद रखती है तो चलिए बढ़ते हैं फैक्ट नमबर फोर की ओर फैक्ट नमबर फोर है एलबर आइंस्टाइन अपने ओटोग्राफ के लिए पाँच डॉलर लेते थे और साथ ही साथ एक भासर के लिए यानि की एक स्पीच के लिए 1000 डॉलर लेते थे और उसके बाद वह उसे बाद में दान कर देते थे जी हाँ दोस्तों चलिए बढ़ते हैं फैक्ट नमबर फ्री की ओर फैक्ट नमबर फ्री है एलवर्ड आइंस्टाइन का जन्म 14 मार्च को हुआ था जिसको दुनिया याद रखने के लिए जीनियस डे के रूप में हर साल बनाती है तो चलिए बढ़ते हैं फैक्ट नमबर सेकेंड की ओर फैक्ट नमबर टू है अच्छे तरीके से काम करने के लिए एलवर्ड आइंस्टाइन कोई भी कसर नहीं छोड़ते थे वो दस-दस घंटे रोज सोते थे जिहां दोस्तों जिसके कारण वहाँ दिन में अच्छे से काम कर पाते थे तो चलिए बढ़ते हैं फैक्ट नमबर first की हो दोस्तों फैक्ट नमबर वन के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि फैक्ट नमबर वन सुनने के बाद आप लिटरली दंग के दंग रहने वाले हैं और ऐसे एफेक्ट जानने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना है सब्सक्राइब का नीचे बटन दिख रहा होगा उस पर जैसे आप टैप करेंगे आपके सामने एक बेल आइकन का ओप्शन आ जाएगा उसको आल पर सेट कर देना है जैसे ही हम कोई वीडियो अपलोड करें आ वो उनकी बहुत बड़ी थी और जब भी वह सोक्स पहनते थे तो उसके कारण उनके सोक्स में छेद हो जाता था इसी के कारण वो कभी भी सोक्स नहीं पहनते थे तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आए वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजे झाल झाल